अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं लुबना और आप देख रहे हैं लुबना किचन। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं दस मिनट में बनने वाला पनीर कुकर में। तो ये देखिए मैं कैसे बनाती हूँ, तो आप भी बनाइए। ये बहुत जल्दी झटपट बनके तैयार होता है। तो अगर कोई मेहमान आ रहे हों तो उन्हें जल्दी से जल्दी, कोई अचानक से मेहमान आए तो जल्द से जल्द बनाकर ये डिश पेश करें। तो बहुत ही लजीज और शानदार डिश है। तो आप लोग भी मेरे तरीके से बनाइए, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मटर पनीर कुकर में। तो रहीम तो ये देखिए मैंने सब सामान काट लिया है। ये पनीर है आधा किलो, इसे मैंने शेप में काट लिया था। तो ये फिर इसके बाद हमने ये देखिए इस तरीके का शेप है ये। तो आप भी इसी तरीके से बनाइए या आप लोग अपने तरीके से काट सकते हैं। ये आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर है, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच नमक और हल्दी थोड़ी सी। ये है हरी मिर्ची कटी हुई है थोड़ी सी और एक प्याज है, ये मटर है आधा कटोरी और ये चार पाँच टमाटर है रफली चॉप और थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले लिया है और ये अदरक भी है इसमें। अब ये सब चीज़ें हम डाल के कुकर में इसे सीटी देंगे, क्योंकि हम कुकर में पनीर बना रहे हैं तो सारी चीज़ें हमने कुकर में डाली, अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाला, मसाले वगैरह सब डाल के थोड़ा सा तेल डाल के और पानी डाल के मैंने इसे पाँच मिनट सीटी देने के लिए रख दिया। अब ये मैं दूसरे पैन में थोड़ा सा तेल डाल के और फिर इसके अंदर ये हमारा पनीर डाल के थोड़ी देर तल लूँगी, गोल्डन फ्राई करने के लिए रख दूँगी। तो जी चलिए जब तक ये होता है गोल्डन फ्राई, तो अब देखिए ये थोड़ा सा मटर, ये पनीर तला गया हमारा, तो हमने इसमें मटर डाल दी और ये थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल के हमने इसे भी थोड़ी देर और पका लिया ताकि मटर भी थोड़ी सी गल जाए। तो पाँच मिनट के बाद ये देखिए हमारा माशाल्लाह से ये सब चीज़ें गल गई थी, जो हमारा मसाला था सब गल गया था। अब हम इसे पाँच मिनट भून लेंगे।
और फिर इसको अच्छी तरीके से मैश भी करते चले जाएँगे। और ये देखिए माशाल्लाह से पाँच मिनट में मेरा भुन के तैयार है मसाला। इसने तेल भी सेपरेट कर दिया है और मेरा पनीर भी तैयार है। तो ये देखिए इसी तरीके से आप इसे चलाते जाइए और मैश भी करते जाइए मसाले को। और फिर ये इसमें डालिए पनीर और मटर जो मैंने तल के रख रखे थे, ये मैंने डाला और फिर इसको दो मिनट चलाया और फिर इसके बाद इसके अंदर पानी डाल के और थोड़ा सा पानी डालिए ताकि बस ये थोड़ी सी मटर भी और गल जाए। और फिर उसके बाद मैंने इसके अंदर एक सीटी दी। तो या इसको आप दम पे भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने इसको एक सीटी दे दी। ये देखिए माशाल्लाह से तैयार है मेरा मटर पनीर बिना बिना पीसे और कुकर में आपने इसमें बनाना है तो बिना पीसे ये इतना बेहतरीन बना। और फिर हमने इसके ऊपर डाली थोड़ी सी क्रीम। आपके पास फ्रेश मलाई हो तो वो डाल दीजिए। मेरे पास ये अमूल की क्रीम रखी थी, वो मैंने डाल दी, थोड़ी सी ऊपर सजाने के लिए रखी। तो ये तैयार है बनकर। तो अब मैं डिश आउट करती हूँ। तो ये देखिए माशाल्लाह से इतना अच्छा बना था। आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी डिश को लाइक कीजिए, मुझे कमेंट कीजिए। अल्लाह हाफिज़।